हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी बहनों का फिर से एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप 19.9 में डेली ट्रैकिंग अटेंडेंस भरने में बच्चों के नाम ओपन नहीं हो रहे, उस समस्या को हमें कैसे सुधारना है। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले आपको पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। पोषण ट्रैकर ऐप ओपन होने के बाद आपको डेली ट्रैकिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर हम ओपन पर क्लिक कर देते हैं तो Aanganwadi ओपन हो जाती है। इसके बाद कैप्चर फोटो पर करते हैं तो फोटो भी कैप्चर हो जाती है। इस तरह से यहाँ से कैमरा खुल जाता है और यहाँ से ब्लू कलर के निशान पर क्लिक करके हम यहाँ से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो अभी हमें फ़ोटो क्लिक नहीं करना है, सबसे पहले हमें बच्चों के नाम को देखना है। यहाँ पर हम अटेंडेंस और मॉर्निंग स्नैक्स की एंट्री यहाँ पर करते हैं तो इस पर हम जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बच्चों के नाम ऑप्शन संख्या यहाँ पर दिखाई देती है। अभी यहाँ पर जीरो दिखाई दे रही है। यहाँ पर बच्चे तो दर्ज हैं लेकिन यहाँ पर जीरो दिखाई दे रहे हैं। तो इस समस्या को हमें कैसे सुधारना है, इसके बाद हम यहाँ पर भी करते हैं तो यहाँ पर भी जीरो दिखाई दे रहा, कुछ भी नहीं, ब्लैंक ब्लैंक दिखाई दे रहा है। तो इसको हमें कैसे सुधारना है, आपको एक आसान सी स्टेप को करना है। इस, इसके लिए आपको लॉग आउट या लॉग इन या अनइंस्टॉल, ऐप को अनइंस्टॉल या क्लियर कैच करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ऊपर एक आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस ऑप्शन पर हम करके देखते हैं। एक बार हमने टच किया इस पर, अभी नहीं हुआ। इसके बाद एक बार और टच, एक ही बार यहाँ पर एक ही बार टच करने पर ऊपर जो निशान आपको एरो के दिखाई दे रहे हैं दो, इस निशान को हम एक बार टच कर सकते हैं, एक बार में ना हो तो दो बार टच करके यहाँ पर बच्चों के नाम को खोल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप संख्या दिखाई देने लगी है बच्चों की। अब हम ये यहाँ पर सभी बॉक्स खुल गए हैं बच्चों के। अब हम यहाँ पर उपस्थिति लगा सकते हैं। यहाँ पर अटेंडेंस और यहाँ पर मॉर्निंग स्नैक्स को हम भर सकते हैं सभी बच्चों की। तो चलिए हम इसको भर देते हैं। इस तरह से पूरा भर के हमें यहाँ पर सबमिट कर देना है। जितने बच्चे उपस्थित हुए उन बच्चों की उपस्थिति लगाकर हमें सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर अटेंडेंस और मॉर्निंग स्नैक्स भरी जा चुकी है। अगर आपके इस एरो के निशान से भी ठीक नहीं होता है तो आपको क्लियर कैच करना पड़ेगा। सेटिंग पर जाके ऐप्स मैनेज ऐप्स सेटिंग और इसके बाद क्लियर ऑल डाटा ऐप्स का करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ऐप को लॉगिन दोबारा करना पड़ेगा, तभी आपका पोषण ट्रैकर ऐप में बच्चों के नाम खुलेंगे। इसके बाद अब हम तीन से छः वर्ष के बच्चों की एंट्री करेंगे, जिनको हम डेली एच सी एम देते हैं, गर्म तैयार भोजन देते हैं, तो उनकी एंट्री हमें प्रतिदिन करनी पड़ती है। आज शनिवार है तो आज भी तीन से छः वर्ष के बच्चों की एंट्री होगी। यहाँ पर हमें एच सी एम लगाना है बच्चों का।
इसके बाद एक्टिविटी भर के हमें सबमिट कर देना है।